Hello friends, good morning. एक बार फिर से स्वागत है आप लोगों का अपने YouTube channel exam official पर। I hope आप सभी अच्छे और मज़े में होंगे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे क्लास टेंथ के chemistry के दूसरे लेसन अम्ल क्षार और लवण के short question के पार्ट थ्री में। अगर आप लोगों ने अभी तक फ्रेंड्स पार्ट फर्स्ट या पार्ट सेकेंड नहीं देखा है तो आप लोग चैनल पर विजिट करके उसको देख सकते हैं, या आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा तो आप लोग वहां से भी उसको देख लीजिएगा। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम लोगों का फ्रेंड्स आज का सबसे पहला क्वेश्चन है कि रवाजल किसे कहते हैं। रवाजल किसे कहते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और पूछा गया क्वेश्चन है, तो आप लोग इसे साथ ही साथ नोट करते भी चलिएगा। तो हम लोग आंसर लिखेंगे कि लवण के एक सूत्र इकाई में, लवण के एक सूत्र इकाई में जल के निश्चित अणुओं की संख्या, अर्थात जल का वहाँ जो अणु हो उसकी संख्या फिक्स हो, एक निश्चित अणुओं की संख्या को हम लोग क्रिस्टलन, क्रिस्टलन या रवाजल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा हम लोगों का फ्रेंड्स के कि तनुकरण किसे कहते हैं। तनुकरण किसे कहते हैं, तो फ्रेंड्स इसका आंसर होगा कि जल में अम्ल या क्षार मिलाने पर, जल में अम्ल या क्षार मिलाने पर आयन की सांद्रता, आयन की सांद्रता में प्रति इकाई, प्रति इकाई आयतन की कमी हो जाती है, प्रति इकाई आयतन की कमी हो जाती है तो उसे हम लोग फ्रेंड्स क्या कहते हैं, तनुकरण कहते हैं। एक बार फिर से सुनिए कि जल में अम्ल या क्षार मिलाने पर आयन की सांद्रता में प्रति इकाई आयतन की कमी हो जाती है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं फ्रेंड्स, तनुकरण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का कि अम्ल का जलीय विलयन विद्युत का चालन करता है क्यों। इस लेसन का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अम्ल का जलीय विलयन विद्युत का चालन करता है क्यों। तो हम लोग इसका आंसर करेंगे फ्रेंड्स कि अम्ल का जलीय विलयन आयनीकरण के कारण, आयनीकरण के कारण आयन उत्पन्न करता है। क्या करता है, आयन उत्पन्न करता है। इस कारण से, इस कारण से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर, इस कारण से उसमें विद्युत धारा प्रवाहित करने पर विद्युत का चालन होने लगता है। इसलिए अम्ल का जलीय विलयन जो है वो हम लोगों का विद्युत का चालन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अम्ल और क्षार में अंतर स्पष्ट करें। अम्ल और क्षार में अंतर स्पष्ट करें तो इसका अंतर हम लोग निम्नलिखित लिखेंगे कि अम्ल और क्षार में निम्नलिखित अंतर है। सबसे पहले आप लोग दो कॉलम बना लीजिएगा, एक तरफ अम्ल लिख लीजिएगा एसिड और दूसरी तरफ क्षार यानी बेस। तो हम लोग लिखते हैं नंबर एक में अम्ल की ओर कि अम्ल के नीले लिटमस, अम्ल नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है। अम्ल नीला को क्या करता है फ्रेंड्स, लाल कर देता है। जबकि क्षार में आएंगे तो हम लोग लिखते हैं क्षार लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है। अर्थात क्षार को क्या, क्षार जो होता है वो लाल को नीला करता है और अम्ल हम लोग का आता है वो नीले को लाल करता है। देखिए अम्ल नीला को क्या करेगा फ्रेंड्स, लाल, और क्षार जो है लाल को वो नीला करेगा। हम लोगों का अंतर नंबर दो था कि इसका पीएच मान सात से कम होता है। इसका अर्थ है अम्ल का, अम्ल का पीएच मान सात से कम होता है और क्षार में हम लोग लिखते हैं कि इसका पीएच मान सात से अधिक होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यह स्वाद में खट्टा होता है। अम्ल का फ्रेंड स्वाद क्या होता है हम लोगों का? खट्टा होता है। जबकि हम लोग जानते हैं कि क्षार का स्वाद वो होता है हम लोगों का कड़वा, या स्वाद में कड़वा होता है। और नेक्स्ट आप लोग दो तीन अम्ल के नाम लिख दीजिएगा, जैसे कि हम लोगों का एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच टू एस ओ फोर, और इसमें लिख दिया के O H N A O H. ये हम लोगों का कुछ एग्जाम्पल थे। अब आप लोग इसको याद रखिएगा तो फिक्स रखिएगा, आपका एक ऑब्जेक्टिव तो यहाँ से आना ही आना है। हंड्रेड परसेंट श्योर रहिए फ्रेंड्स कि इस लाइन में से एक ऑब्जेक्टिव आपका आएगा ही आएगा। तो चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। सॉरी फ्रेंड्स, ये वीडियो छोटी इसलिए थी क्योंकि हम लोगों ने पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड को, पार्ट सेकंड के वीडियो को थोड़ा सा लंबा किया था और वहाँ हम लोगों ने कुछ क्वेश्चन ज़्यादा डिस्कस कर लिए थे। तो अगर आप लोगों ने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो उस वीडियो को इस वीडियो के बाद देख लें। तो चलिए हम लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दैनिक जीवन में पीएच का क्या महत्व है। दैनिक जीवन में पीएच का क्या महत्व है? तो हम लोग इसका आंसर करते हैं कि जीवित प्राणी, जीवित प्राणी पीएच परास के अंतर्गत ही जीवित रहते हैं। जीवित प्राणी पीएच परास के अंतर्गत ही जीवित रहते हैं। जैसे ही शरीर का पीएच मान, जैसे ही शरीर का पीएच मान सात से कम होता है तो वह बुखार आने लगता है, सॉरी तो बुखार आने लगता है। अतः मानव एवं जीवित प्राणी, मानव एवं जीवित प्राणी पशु पीएच के प्रति संवेदनशील होते हैं। संवेदनशील कहने का अर्थ होता है कि उनके प्रति सचेत होते हैं कि ना ही वो कम हो जाए और ना ही वो आवश्यकता से अधिक हो जाए, अन्यथा मानव का शरीर का संतुलन बिगड़ने लगता है। यहाँ तक कि पौधे भी एक निश्चित सीमा तक ही कार्य करते हैं। यहाँ तक पौधे भी पीएच के एक निश्चित सीमा तक ही कार्य करते हैं, अन्यथा, अन्यथा पीएच के परिवर्तन के कारण, पीएच के परिवर्तन से उन पर काफ़ी बुरा प्रभाव पड़ता है। पौधे पर भी पीएच के परिवर्तन से बुरा प्रभाव पड़ता है जो वे सहन नहीं कर पाते हैं, अतः वे जल जाते हैं, अतः वे जल जाते हैं। जैसे कि एक एग्जाम्पल से समझें कि आप लोग कभी देखिएगा कि कोई पौधा बिल्कुल हरा भरा था कल तक और दो से तीन दिन में उस अचानक से वो सूख गया, जबकि उसकी सारी चीज़ें ठीक थी, तो उस समय उसका पीएच परिवर्तन हो जाता है, जिस कारण से वो अपने आत्म संतुलन नहीं बना, अपने आप पर या अपने अंदर का आत्म संतुलन नहीं बना पाता है और पौधे जल या गल जाते हैं, या आप लोग कहते हैं वो सूख जाते हैं और जिस कारण से वो गिर जाते हैं। तो फ्रेंड्स आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।